नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज हम सीखने वाले हैं ज़ापोरिल टैबलेट के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए ज़ापोरिल टैबलेट जो है वो यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके डोज के बारे में, उसके साइड इफेक्ट्स के बारे में सीखेंगे एंड वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस की डिटेल स्टडी करते हैं। तो इसके बारे में मैं आपको थोड़ा बेसिक बता दूं कि ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटीसाइकोटिक ड्रग्स कहते हैं और ये मेडिकेशन जो अलग अलग मानसिक बीमारियां होती है उसके इलाज में जो है वो यूज़ की जाती है। और उसको ऐसा भी कहा जाता है कि जो मनोवैज्ञानिक दवा के तौर पे भी इसको जो है वो कहा जाता है कि जो अलग अलग मानसिक बीमारियां होती है, मेंटल हेल्थ से जुड़े जो प्रॉब्लम होते हैं उसको ठीक करने के लिए ज़ापोरिल हंड्रेड टैबलेट जो है वो यूज़ की जाती है। तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं और जानते हैं ये मेडिकेशंस के बारे में। तो उसके लेबल की हम पहले तो अच्छे से स्टडी करेंगे, जानेंगे कि उसके कितने डोज में आप उसको यूज़ कर सकते हैं, उसके साइड इफेक्ट एंड वार्निंग्स को भी समझना जरूरी है, because सबसे पहले तो मेडिकेशंस की सेफ्टी ज़रूरी होती है। तो सेफ्टी के लिए यूज़ से बेहतर है कि पहले उसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं, आपको वो मेडिकेशन सूट हो रही है नहीं, तो वो सब जानना भी जरूरी है। उसकी भी हम डिटेल स्टडी करेंगे और जानेंगे कि किस तरह से ज़ापोरिल टैबलेट जो है वो काम करता है। तो ऐसे ही आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो हमारे मेडिसिन कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं कि PHARMAROCKS के ऐप ऊपर आप ये कोर्स को जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो मेडिसिन कोर्स के अंदर आप अलग अलग दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में सीख सकते हैं, उनके डोज के बारे में, उनके साइड इफेक्ट्स क्या होती है, वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस के बारे में सीख सकते हैं। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे। तो यहाँ पे स्क्रीन पे आपको डिटेल दिख रही है या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी आप चेक कर सकते हैं। तो आप समझते हैं ज़ापोरिल हंड्रेड टैबलेट के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटीसाइकोटिक ड्रग कहते हैं। एंटीसाइकोटिक ड्रग्स मतलब कि ऐसी दवाइयाँ कि जो मनोवैज्ञानिक दवा के तौर पे उसको यूज़ किया जाता है, मतलब कि जो अलग अलग मानसिक बीमारियां होती है उसके इलाज में ये एंटीसाइकोटिक ड्रग्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं। साथ साथ जो साइकोसिस की जो कंडीशन होती है, मतलब कि एक मानसिक बीमारी या फिर मानसिक विकृति है आपके अंदर, तो इसके ठीक करने के लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है। तो ज़ापोरिल जो है वो उसका ब्रांड नेम है और उसके अंदर जो सॉल्ट कंटेंट है वो है क्लोजापिन हंड्रेड करके है कि क्लोजापिन जो है वो हंड्रेड मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है। और इसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो आइकॉन लाइफ साइंसेज उसके मैन्युफैक्चर है और उसका हेड ऑफिस जो है वो हैदराबाद में है। तो यहाँ पे आप उसके लेबल की स्टडी अच्छे से करें तो लेबल में हम यहाँ पे देख रहे हैं कि आर एक्स लिखा हुआ है, मतलब कि ये एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है। क्लोजापिन टैबलेट जो है इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग टू बनाया गया है, उसके अंदर हंड्रेड मिलीग्राम जितना क्लोजापिन प्रेजेंट है कि जो एक एंटीसाइकोटिक ड्रग है। ज़ापोरिल जो है उसका ब्रांड नेम है कि जो आइकॉन लाइफ साइंसेस ने दिए हैं।
और हिंदी में भी आप उसका नाम जो है वो नीचे लिखा हुआ देख सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको देखना है कि ये अनकोटेड टैबलेट है, उसके ऊपर कोई भी प्रकार का कोटिंग नहीं किया हुआ है। हंड्रेड मिलीग्राम की स्ट्रेंथ है। और डोजेस की बात करें तो फिजिशियंस के अकॉर्डिंग टू ही लेना होता है, because इसके डोजेस के या फिर उसका जो यूज़ है वो प्रॉपर जो साइकेट्रिस्ट होते हैं, जो मनोवैज्ञानिक डॉक्टर होते हैं, उनके सलाह और उनके गाइडेंस के अकॉर्डिंग टू ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। फिर और बच्चों से ये मेडिकेशन को आपको खासकर दूर रखनी है। और शेड्यूल एच ड्रग होने के कारण जब भी ये प्रिस्क्रिप्शन जब भी ये रिटेल में बेची जाती है तो प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको जो है वो बेचा जाता है। और उसका जो स्टोरेज है वो आपको अच्छे से करना है, लाइट से उसको प्रोटेक्ट करना है, मॉइस्चर से प्रोटेक्ट करना है और टेम्परेचर जो है वो तीस डिग्री से ज़्यादा ना हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो उसका बैक कवर पे कि वहाँ पे भी प्रॉपर डिटेल जो है वो प्रिंट होती है और आलू आलू पैकिंग के अंदर ये टैबलेट जो है वो आपको मिलती है। तो उसके यूज़ की हम बात करें तो जितने भी अलग अलग मेंटल हेल्थ से जुड़ी जो बीमारियां हैं खासकर, और उसमें भी हम स्पेसिफिक कोई एक बीमारी के बारे में बताऊँ मैं तो जो सिजोफ्रेनिया की जो कंडीशन होती है कि जिसके अंदर होता क्या है कि जो पेशेंट होता है वो उसके अंदर कोई इमोशंस ही देखने को नहीं मिलते, कि इमोशंस का अभाव होते हैं उसके अंदर। फिर सेकंड हम उसके सिम्टम्स देखें तो उसको ऐसी आवाज़ें सुनाई देती है कि जो एक्चुअल में एग्जिस्ट ही नहीं करती, कि पर्सन ऐसा फील करता है कि उसके आसपास कुछ ऐसी आवाज़ हो रही है, वो कुछ ऐसी आवाज़ें सुनता है और उसके रिलेटेड जो है वो रिएक्ट करता है और उसकी थिंकिंग भी डीऑर्गेनाइज हो जाती है, डायल्यूशंस रहते हैं उसके बॉडी के अंदर और ऐसे पेशेंट जो है वो सुसाइडल अटैम्प्ट्स भी करते हैं। तो उसको भी ठीक करने के लिए और ये मेडिकेशन जो है वो दी जाती है कि एक रिस्क रहता है सुसाइडल बिहेवियर का जो सिजोफ्रेनिया के जो पेशेंट होते हैं, तो उनके लिए ये मेडिकेशन जो है वो सबसे बेस्ट है। फिर जो साइकोसिस की जो कंडीशन होती होती है, साइकोसिस मतलब कि एक मानसिक विकृति जो हम कहते हैं कि बहुत सारे हम क्राइम शोज वगैरह में कई बार देखते हैं कि पेशेंट जो है वो मेंटल हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम के कारण ऐसे क्राइम्स कर लेते हैं, मतलब कि उनके अंदर कोई इमोशंस ही नहीं होते और वो इमोशंस ना होने के कारण वो काफ़ी डेंजरस क्राइम्स जो वो कर लेते हैं। तो उसके पीछे एक ये मानसिक बीमारी भी होती है। तो जब वो प्रॉपर टाइम पे उसका डायग्नोसिस हो जाए और पता चले तो ज़ापोरिल हंड्रेड टैबलेट से उसका इलाज जो है वो किया जाता है। फिर चौथी कंडीशन हम यहाँ पे हम देखें तो जो रिफ्रैक्टरी सिजोफ्रेनिया की कंडीशन, मतलब कि किसी और दवाई से जब सिजोफ्रेनिया ठीक नहीं हो रहा तो आपके पास ये बेस्ट ऑप्शन रहता है ज़ापोरिल हंड्रेड टैबलेट के, जिसके अंदर मेडिकेशन जो है वो है क्लोजापिन हंड्रेड मिलीग्राम। तो ये मेडिकेशन जो है वो ये सभी सिम्टम्स को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। अब बात करते हैं उसके डोज की, तो उसका जो आइडियल डोज जो है वो पचास से लेकर तीन सौ मिलीग्राम जितना रहता है पर डे। मतलब कि ये जो डोज है वो पेशेंट डिवाइडेड डोज में लेता है, जैसे कि हर आठ या बारह घंटे पे उसका एक डोज जो है वो लिया जाता है।
देखते हैं एक एग्जाम्पल कि जैसे कि समझो कि कोई हंड्रेड मिलीग्राम की ये टैबलेट ले रहा है तो हर आठ या बारह घंटे पे वो उसका डोज लेगा, कि मतलब कि दिन में तीन बार लेनी है तो हर आठ घंटे पे आप लोगे तो hundred plus hundred plus hundred, इस तरह से तीन सौ मिलीग्राम पर डे में डिलीवर हो जाएगा। और आप समझो कि दिन में दो बार लेते हैं तो हर बारह घंटे पे आप इसका डोज लेंगे तो दो सौ मिलीग्राम जितना आप डोज ले सकते हैं। तो इस तरह से इसका जो है वो डोज जो है वो फिक्स किया जाता है। सेकंड हम बात करते हैं उसके वर्किंग की कि ये कैसे काम करता है। तो हमारे शरीर के अंदर कुछ ऐसे केमिकल्स रिलीज होते हैं जिसका नाम है डोपामाइन एंड सेरोटोनिन। तो वो जो केमिकल होते हैं उनकी इफेक्ट को ब्लॉक करके ये मेडिकेशन जो है वो काम करती है। तो जो रिसेप्टर्स होते हैं डोपामाइन रिसेप्टर या फिर जो सेरोटोनिन रिसेप्टर्स, तो उनके ऊपर ये मेडिकेशन जो है वो टारगेट करती है और उनकी इफेक्ट को ब्लॉक कर देती है कि जिससे ये मेंटल हेल्थ से जुड़े जो सिम्टम्स होते हैं, जो प्रॉब्लम्स होते हैं कि लाइक पेशेंट के मूड स्विंग्स हो रहे हैं, मूड बिहेवियर, फिर उसके जो थॉट है उसको इम्प्रूव करने में जो है वो काफ़ी मदद मिलती है। तो सबसे पहले जो सिजोफ्रेनिया के जो पेशेंट होते हैं तो उनके जो मूड जो काफ़ी ज़्यादा स्विंग्स होते हैं, हेल्यूसिनेशंस में वो रहते हैं कि वो बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते रहते हैं, सोचते रहते हैं कि जो एग्जिस्ट ही नहीं करता, उनको ऐसी आवाज़ें सुनाई देती है। तो ये सभी प्रॉब्लम को ये medication serotonin as well as जो डोपामाइन रिसेप्टर्स होते हैं उनकी इफेक्ट को ब्लॉक करके जो है वो यूजफुल इफेक्ट देता है। तो फार्माकोलॉजिकली हम देखें तो अलग अलग न्यूरोट्रांसमीटर्स को ये ब्लॉक करता है, जैसे कि डोपामाइन के जो टाइप फोर रिसेप्टर होते हैं इनको ब्लॉक करता है, सेरोटोनिन के टाइप टू रिसेप्टर को ब्लॉक करेगा, नॉरएपिनेफ्रिन रिसेप्टर है, acetylcholine receptor and histamine receptor. तो ये अलग अलग जो न्यूरोट्रांसमीटर रिलेटेड जो रिसेप्टर्स है उनको ब्लॉक करके ये मेडिकेशन जो है वो काम करती है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं डी टू मतलब कि डोपामाइन रिसेप्टर है, एच वन मतलब कि हिस्टामाइन रिसेप्टर है, फिर five H T two A मतलब कि फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामाइन जो सेरोटोनिन जो कहा जाता है वो रिसेप्टर को ब्लॉक करता है, और muscarinic M one and M three receptor को भी ब्लॉक करता है और अल्फा वन रिसेप्टर को भी ये ब्लॉक करके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देता है। तो अब ये दवाई की कुछ साइड इफेक्ट्स है, तो साइड इफेक्ट्स अच्छे से समझिए। तो सबसे पहले उसकी एक साइड इफेक्ट है स्वेटिंग की, जो भी पर्सन ये मेडिकेशन लेता है तो उसको काफ़ी ज़्यादा पसीना होता है, तो ये एक साइड इफेक्ट डेवलप होती है। सेकंड, लो ब्लड प्रेशर, कि पेशेंट का ब्लड प्रेशर जो अचानक से डाउन हो सकता है और उसी के कारण जो उसको पसीना भी होता है। तो ये दो उसकी एक मेजर साइड इफेक्ट्स हम कह सकते हैं। तो खासकर ट्रीटमेंट जो है वो लो डोज से ही शुरू की जाती है, because जो हमने रेंज देखी कि पचास से लेकर तीन सौ मिलीग्राम पर डे जितना पेशेंट ले सकता है, तो कई बार सौ मिलीग्राम पर डे ले तो भी जो है वो इनफ रहता है कि जैसे साइड इफेक्ट्स जो है वो कम हो जाए। फिर ड्राई माउथ मतलब कि गला सूख रहा है ऐसा पेशेंट फील करता है। चौथी साइड इफेक्ट हम देखें तो नॉजिया वॉमिटिंग, कि उल्टी होती है, जी घबराता है ये टैबलेट लेने के बाद। फिर कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, कब्ज़ का प्रॉब्लम हो जाता है एंड विजुअल डिस्टर्बेंस, मतलब कि आपको देखने में दिक्कत आती है, ब्लर विजन हो जाना जैसे कुछ साइड इफेक्ट्स ये कर सकती है। फिर यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि ब्लड प्रेशर अचानक से डाउन होना, पसीना होना, कॉन्स्टिपेशन, उसके अलावा दूसरे हम साइड इफेक्ट्स देखें तो एक साइड इफेक्ट है कि अनकंट्रोल लीकेज ऑफ यूरिन, मतलब कि आप यूरिन को रोक नहीं पाते, ये अगर ये मेडिकेशंस आप लेते हैं तो ये एक मेजर साइड इफेक्ट हम कह सकते हैं। टैकीकार्डिया मतलब कि आपके हार्ट रेट जो है वो बढ़ना, मतलब कि इंक्रीज इन हार्ट बीट, कि आपके दिल की धड़कनें जो है वो बढ़ती है, तो ये एक कॉम्प्लिकेशन होता है कि जो नॉर्मल सिक्सटी से लेकर हंड्रेड जितने नॉर्मल हार्ट बीट्स होते हैं, पर ये मेडिकेशन सौ से ज़्यादा हार्ट बीट्स करवा सकती है, तो ये एक मेजर साइड इफेक्ट है। फिर डिजीनेस जैसा फील करता है पेशेंट ये मेडिकेशन को लेने के बाद, सिर दर्द हो सकता है उसको, या फिर ट्रेमर जैसा फील होना, हाथ में कंपन होना, तो ऐसे कुछ प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो उसी के कारण उसके कुछ वार्निंग्स है। तो पहली वार्निंग ये है कि अगर आप ऐसे पेशेंट हैं कि जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता है तो ऐसे लोगों को ये मेडिकेशन नहीं देनी चाहिए, because ये मेडिकेशन उनका ब्लड प्रेशर और ज़्यादा कम करवा सकते हैं कि जिससे काफ़ी लाइफ थ्रेटनिंग प्रॉब्लम हो सकते हैं, जानलेवा कंडीशन हो सकती है। तो पहला ध्यान ये रखना चाहिए। तो जब ये मेडिकेशंस किसी को प्रिस्क्राइब की जाती है तो उसकी मेडिकल हिस्ट्री भी चेक की जाती है कि उसको बी पी का प्रॉब्लम तो नहीं है, और उसमें समझो कि लो बी पी का प्रॉब्लम है उसको, तो ये मेडिकेशन नहीं दी जाती है। सेकंड, क्लोजापिन की आपको एलर्जी है तो ये ज़ापोरिल टैबलेट आप यूज़ ना करें। तीसरी, बच्चों में ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं की जाती। चौथी कंडीशन हम देखें तो प्रेगनेंसी के दौरान भी आप उसको यूज़ ना करें। पांचवी कंडीशन, अल्कोहल के साथ उसको यूज़ ना करें कि अगर कोई अल्कोहल कंजप्शन कर रहा है तो उसके साथ ज़ापोरिल यूज़ ना करें, because उससे क्या हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा ड्राउसीनेस जैसे आपको फील होगा, डिजीनेस जो है वो और ज़्यादा बढ़ सकती है। तो ये खास आप ध्यान रखें कि अल्कोहल के साथ उसको यूज़ ना करें। और छठी कंडीशन, अगर कोई हार्ट पेशेंट है तो हार्ट पेशेंट को ये मेडिकेशन कभी भी नहीं देनी चाहिए। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में किसी भी दवाई के बारे में मेडिसिन कोर्स के अंदर PHARMAROCKS के ऐप ऊपर के, जैसे आज हम यहाँ पे ज़ापोरिल के बारे में सीखें, ऐसी ही बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखें, उनके डोज के बारे में सीखें, उनके side effect, warning and contraindications, वो भी एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे। Good luck and all the best.